आज यानी कि 14 मार्च 2022 को यूपी ट्रिपल एस पर धरना प्रदर्शन था। काफ़ी कम लोग पहुंचे थे, लेकिन धरना प्रदर्शन एक तरह से सफल रहा। धरना प्रदर्शन का मेन मकसद ये था ताकि अधिकारियों तक अपनी बात पहुंचाया जाए। जब चुनाव ख़त्म हो चुका है तो आयोग अपना काम करना जल्दी शुरू करे। लगभग दो बजे के बाद जो इसके एक अधिकारी थे वो बाहर आए और उन्होंने छात्रों के कुछ सवालों का जवाब दिया। हालांकि उन्होंने साफ-साफ कह दिया कि हम भर्ती वाइज कोई भी डाटा आपको नहीं बता सकते, लेकिन फिर भी जब उसके बाद कुछ सवाल उनसे पूछे गए तो उन्होंने उसका जवाब दिया। चलिए देखते हैं कि आखिर वो सवाल क्या थे और उसका जवाब उनके द्वारा क्या दिया गया।
हाय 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 हाय, वापस जाओ, वापस जाओ, वापस जाओ, वापस जाओ, वापस जाओ, हाय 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 हाय, हाय बोलो, पूरी करो, पूरी करो, पूरी करो, जारी करो, जारी करो, जारी करो, जारी करो।
वैसे तो उन्होंने सबसे पहले ही बता दिया था कि हम किसी खास भर्ती परीक्षा पर बात नहीं करेंगे, लेकिन जो पहला सवाल था ये था कि लेखपाल की परीक्षा कब तक होगी। अब देखिए, लेखपाल की परीक्षा पीईटी के आधार पर होने वाली है, तो उन्होंने क्लियर कर दिया कि लगभग एक से डेढ़ महीने में आप लेखपाल की परीक्षा होते हुए नहीं देखेंगे, क्योंकि इसमें काफ़ी काम बचा हुआ है। जैसे कि हम आपको अपनी पिछली वीडियो में ही बता चुके हैं कि जो लेखपाल भर्ती है या फिर स्वास्थ्य कार्यकर्ता वाली भर्ती है, इसमें अभी डिले होगा। यहाँ पर कट ऑफ आनी बाकी है, एक बार आवेदन फीस जमा होना बाकी है। तो उन्होंने कहा कि लेखपाल की परीक्षा के लिए अभी आपको और इंतज़ार करना पड़ सकता है। आगे उनसे पूछा गया कि जो पुराना एग्जाम कैलेंडर 24 जुलाई 2021 को जारी किया गया था, ये एग्ज़ाम कैलेंडर तो बिल्कुल फेल हो चुका है, तो क्या कोई नया एग्ज़ाम कैलेंडर आने वाला है चुनाव के बाद? तो देखिए, उन्होंने कहा कि 11 मार्च 2022 को इस कोई जो बैठक हुई थी, जिस दिन जो लोअर वाला एग्ज़ाम रिजल्ट घोषित किया गया, उस दिन नए एग्ज़ाम कैलेंडर पर चर्चा हुई थी। उन्होंने बताया कि अगले एक से दो सप्ताह के अंदर अंदर आपको एक नया एग्ज़ाम कैलेंडर मिलेगा और उसी एग्ज़ाम कैलेंडर से आपको पता चलेगा कि कौन सा एग्ज़ाम कब तक हो सकता है। उन्होंने अंत में एक बात जोड़ा कि आयोग कोशिश करेगा कि आने वाले एग्ज़ाम कैलेंडर के मुताबिक ही परीक्षाओं को कराया जाए। आगे पीईटी 2022 को भी कराया जाना है। लोगों का सवाल पीईटी 2022 को भी लेकर था, लेकिन उन्होंने इसके बारे में कुछ भी कहने से मना कर दिया। उनको, उनके द्वारा ये कहा गया कि आप एग्ज़ाम कैलेंडर का इंतज़ार करिए, जब एग्ज़ाम कैलेंडर आएगा तब आपके सारे सवालों का जवाब मिल जाएगा। आगे है, पूछा गया कि किस भर्ती का रिजल्ट आने वाला है। मतलब कि जैसे आपको पता होगा कि जो लोअर मेंस का रिजल्ट आया है, ये रिजल्ट पहले से बना के रखा गया था, चुनाव के बाद जब पहली बैठक होती है रिजल्ट के एक ही दिन बाद, तो रिजल्ट आ जाता है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि चुनाव के दौरान जो लोअर मेंस है इसका रिजल्ट क्लियर किया गया। तो यहाँ पर आयोग से यही पूछा गया कि अभी लेटेस्ट में किसका एग्ज़ाम रिजल्ट आना बाकी है। आप देखेंगे तो ढेर सारी भर्तियों का रिजल्ट आना बाकी है, चाहे वो जूनियर असिस्टेंट हो या फिर आ, आ, इसके अलावा जो आबकारी वाली भर्ती हो, इसके अलावा जेई 2016 वाली भर्ती हो। तो इन्होंने कहा कि देखिए जो सबसे पहले रिजल्ट आ सकता है ये होगा आबकारी का, और अगर होली के पहले या फिर होली के एक दो दिन बाद जब भी कोई बैठक होगी तो उससे पहले आपको आबकारी का रिजल्ट मिल सकता है। अगला था कि चुनाव ख़त्म होने के बाद पहली परीक्षा कौन सी हो सकती है। यहाँ पर चूँकि आयोग फिर से शुरू कर रहा है तो यहाँ पर एग्ज़ाम कराना उतना आसान भी नहीं है इनके लिए, क्योंकि एग्ज़ाम में आप देखेंगे तो यूपी ट्रिपल एस सी क्या करता है कि पहले लगभग 20 से 25 दिन पहले एक नोटिस जारी करता है एग्ज़ाम डेट के बारे में, फिर तब पाँच दिन या फिर सात दिन पहले कैलेंडर जो एडमिट कार्ड होता है, कैलेंडर नहीं जो एडमिट कार्ड होता है वो जारी किया जाता है। तो यहाँ पर उन्होंने कहा कि जो जेई 2018 है जिसमें चौदह सौ सतहत्तर पद थे, इसका जो एग्ज़ाम है ये तीन अप्रैल को हो सकता है। इसके बाद जो एग्ज़ाम होगा उसके लिए आपको एग्ज़ाम कैलेंडर पर ही ध्यान देना होगा। वीडियो भर्ती की री एग्ज़ाम परीक्षा तिथि, इसके बारे में भी उन्होंने कोई सटीक उत्तर नहीं दिया। उनका जवाब बस यही था कि आप एग्ज़ाम कैलेंडर पर आ, फोकस करिए, एग्ज़ाम कैलेंडर जब मिलेगा तब आपको उसके बारे में सटीक जानकारी मिल जाएगी। तो फिलहाल यहाँ पर यही सारी बातें हो पाई और उन्होंने कहा कि अभ्यर्थियों को घर जाना चाहिए, आयोग अपना काम जोर शोर से कर रहा है। आगे आने वाले दिनों में आपको सारी परीक्षाएं लाइन बाय लाइन होते हुए दिखाई देंगे। आज के इस वीडियो में इतना ही। यूपी ट्रिपल एस सी की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए वीडियो को लाइक करें। अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट करके ज़रूर पूछें। आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you.